एक बार अर्जुन ने कृष्ण से पूछा, माधव, ये सफल जीवन क्या होता है? कृष्ण अर्जुन को पतंग उड़ाने ले गए, अर्जुन कृष्ण को ध्यान से पतंग को उड़ते देख रहे थे. थोड़ी देर बाद अर्जुन बोले, अब ये धागे की वजह से पतंग अपनी आजादी से और उपर की और नहीं जा पा रही है. क्या हम इसे तोड़ दें, ये और उपर जाएगी? कृष्ण ने धागा तोड़ दिया. पतंग थोड़ा सा और उपर गई, और उसके बाद लहरा कर नीचे आई और दूर अनजान जगह पर जाकर गिर गई. तब क्रिश्ण ने अर्जुन को जीवन का दर्शन समझाया. जिन्दगी में हम जिस हूँचाई पर हैं, हमें अक्सर लगता है कि कुछ चीजें जिनसे हम बंधे हैं, वे हमें और उपर जाने से रोक रही हैं. जैसे घर, परिवार, अनुशासन, माता-पिता, गुरू और समाज और हम उनसे आजाद होना चाहते हैं. वास्तव में, यही वे धागे होते हैं, जो हमें उस उन्चाई पर बना के रखते हैं. इन धागों के बिना हम एक बार तो उपर जाएंगे, परंतु बाद में हमारा वही हश्र होगा जो बंधे हुए पतंग का हुए. मिशकर्श, जीवन में यदि तुम मूचाईयों पर बने रहना चाहते हो, तो कभी भी इन धागों से रिष्टा मत छोड़ना.